चंपकपुर गांव में चतुर नाम का एक चोर रहता था, जिसकी चोरी की कहानियां गांव में मशहूर थी। चतुर का लालच उसे हमेशा मुसीबत में डाल देता था, लेकिन वह फिर भी चोरी करने से बाज नहीं आता था। एक रात चतुर ने सोचा कि वह गांव के सबसे अमीर आदमी सेठ धनराज के घर से सोने की मूर्ति चुराएगा। उसने अपनी योजना को बड़ी चतुराई से बनाया और रात के अंधेरे में सेठ के घर में प्रवेश किया। चतुर ने सोचा था कि वह चुपके से मूर्ति चुरा कर भाग जाएगा और किसी को पता भी नहीं चलेगा। लेकिन जैसे ही चतुर ने मूर्ति को हाथ लगाया, एक तेज अलार्म बज गया। चतुर घबरा गया और भागने लगा, लेकिन उसकी पैंट एक कील में अटक गई और वह वहीं लटक गया। सेठ धनराज और गांव वाले जब वहां पहुंचे तो चतुर की ऐसी हालत देखकर वह हंसने लगे। चतुर को तब समझ आया कि उसकी चोरी की आदत ने उसे किस मुसीबत में डाल दिया था। उसने गांव वालों से माफ़ी मांगी और वादा किया कि वह आगे से कभी भी चोरी नहीं करेगा। गांव वालों ने चतुर को माफ़ तो कर दिया, लेकिन उन्होंने उसे एक शर्त पर माफ़ किया कि वह गांव के लिए कुछ अच्छा काम करेगा। चतुर ने गांव में बच्चों को पढ़ाने का निर्णय लिया और सभी बच्चों को वह फ्री में पढ़ाता था। चतुर ने अपने जीवन को बदल दिया और एक अच्छा इंसान बन गया। उसने पैसा जोड़ जोड़ कर स्कूल भी खोला और बच्चों को पढ़ाने लगा। बच्चे भी चतुर से बहुत प्यार करने लगे और उसे चतुर सर कहकर बुलाने लगे। और इस तरह चतुर ने अपनी लालची चोर होने के दिनों को पीछे छोड़ दिया और गांव के लिए एक आदर्श व्यक्ति बन गया। आशा करता हूँ कि यह कहानी आपको पसंद आई होगी। और अधिक कहानियाँ सुनने के लिए ऊपर आई बटन पर क्लिक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। सोने के सिक्के की चोरी की कहानी सुनने के लिए राइट में क्लिक करें और अधिक मनोरंजन कहानी सुनने के लिए लेफ्ट में क्लिक करें।